Good evening everyone, Gillz Mentor के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका welcome करता हूं। रोजगार समाचार के एक और ज़बरदस्त धमाकेदार एपिसोड के अंदर मैं आपके लिए लेकर आया हूं गुड न्यूज़। तीन हज़ार से ज़्यादा सरकारी नौकरी का NOTIFICATION अभी अभी आउट हो चुका है यार, जिसकी पूरी जानकारी मैं आपके लिए लेकर आया हूं। पूरी जानकारी आपको बताने की कोशिश करूंगा कि कौन-कौन यहां पर फॉर्म भर सकता है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, आपका सिलेक्शन कैसे होगा और यहां पर फॉर्म भरने की शुरुआत डेट क्या है, उसके बाद में एंड डेट क्या है, अगर आपका पेपर रिटन पेपर से होता है तो ज़रा उसका सिलेबस क्या होगा, ये सारी बातें आपको इस सेशन में बताने वाला हूँ। बस आपको काम क्या करना है, इस कंप्लीट सेशन को अंत तक देखना है और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करके उनको बुला लिया करें लाइव सेशन के अंदर। अगर आप हमारे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, जिनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट पीडीएफ, जो भी हमारे लेक्चर्स होते हैं, उसके अलावा free of cost books, magazines आपको सबसे पहले दी जाती हैं। तो मैं आपको लेके चलता हूँ ऑफिशियली NOTIFICATION पर, तो फटाफट से इस सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि हर एक स्टूडेंट तक, अपने दोस्तों तक पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है और सरकारी नौकरी की अपडेट लेके आना ये हमारी जिम्मेदारी है। सेशन की शुरुआत में बता देता हूं कि ये NOTIFICATION haryana की तरफ से आउट हुआ है, अभी अभी hssc ने जारी किया है। इसकी पब्लिशिंग डेट है 20 जुलाई और फॉर्म भरने की जो पहली डेट होगी वो 5 अगस्त होगी। ध्यान रखिएगा, 5 अगस्त से आपको लिंक ओपन मिलेगा, सिर्फ आपको 15 दिन का टाइम मिलेगा, यानी 20 अगस्त को इसका लिंक बंद हो जाएगा। डेट यानी किसकी रहेगी, फीस की। 24 अगस्त तक अपनी फीस कर सकते हैं। फीस आप लोग अगर ऑफलाइन करना चाहते हैं तो ऑफलाइन कर सकते हैं, अदरवाइज आप नेट बैंकिंग के जरिए या आप सीएससी सेंटर के जरिए भी आप कर सकते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको यानी सिलसिलावार पूरी जानकारी बताऊंगा क्योंकि काफ़ी लंबा सेशन होगा। मैं आपको हर एक पॉइंट बताऊंगा, आप अंत तक देखिएगा। बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होते हैं जो वाकई ही सीरियस नहीं होते हैं, वो अपनी ज़िंदगी का पंद्रह, पाँच से सात मिनट निकालकर अच्छे तरीके से NOTIFICATION को नहीं ध्यान से सुनेंगे, बाद में वो गलतियां करेंगे और उस गलतियों का खमियाजा उन्हें भुगतना पड़ता है। किसी ने सच कहा है कि अपने मंजिल को अगर हासिल करना है तो सबसे पहले उसका और क्या है और क्यों है, ये तीन चीज़ें आपको मालूम जरूरी हैं। मतलब कि कौन सी भर्ती है, ये किस लिए है और इसका सिलेबस क्या है, ये पूरी जानकारी आपको इसमें समझ में आनी जरूरी है। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करते हैं तो तीन हज़ार दो सौ छः, three thousand two hundred six post है टोटल। और इसका लिंक, ये लिंक ऑलरेडी यहाँ पर है, क्लियर। ये मैं लिंक आपको काम करूँगा, कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आपके लिए इजी होगा, वहां से आप इसको डायरेक्ट क्लिक करके आगे फर्दर इसकी जानकारी ले सकते हैं। मैं आपको लेके चलता हूं सिलसिलावार तरीके से, पोस्टों बताऊंगा अलग-अलग तरीके से, सबकी क्वालिफिकेशन बताऊंगा, उसके बाद में इनका सिलेबस बताऊंगा। सबसे पहले तरीके का NOTIFICATION है, इसके अंदर है कि पोस्ट ऑफ द जो आपको पर्टिकुलर इंस्ट्रक्टर के लिए निकाली गई है, थ्योरी इंस्ट्रक्टर के लिए। थ्योरी इंस्ट्रक्टर के लिए यहाँ पर दो पोस्ट हैं, ध्यान रखिएगा दो पोस्ट हैं। और इन दो पोस्ट के लिए जो सैलरी होगी आपकी काफ़ी बड़े स्तर की बड़ी सैलरी है, साढ़े पैंतीस हज़ार से लेकर लगभग सवा लाख रुपए तक की सैलरी होगी। सत्रह साल से लेकर बयालीस साल तक की आपकी एज होनी चाहिए, बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग के अंदर।
ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग के अंदर मतलब ये हो गया कि ए आई सी टी ई के जरिए आपने डिग्री क्वाली डिग्री आपकी क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी जरूरी है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा जितनी भी पोस्टें निकल रही हैं इन सब में टेंथ क्लास या टेंथ से अपर क्लास में आपने हिंदी या संस्कृत कोई एक सब्जेक्ट पास किया होना जरूरी है। क्लियर। अब इसके बाद में प्रेफरेंस की जहां तक बात है, यहाँ पर गिवन है कि डिग्री डिप्लोमा होल्डर कैंडिडेट, ठीक है, और craft instructor training course relevant trade जैसे कि पीओटी फ्रॉम एनसीवीटी रिकॉग्नाइज जो इंस्टीट्यूट है, अगर आपने उनसे कर रखा है तो वो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। बाकी इसकी फर्दर प्रोसेस के लिए आप एक काम करिएगा, जिसकी भी यहाँ पर क्वालिफिकेशन है तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप, ठीक है। इसके बाद में नंबर दो कैटेगरी की बात करते हैं, यहाँ पर है फॉरेस्ट एंड हीट, जो ट्रैक्टर ब्लैक स्मिथ के संबंधित इंस्ट्रक्टर की पोस्ट है, इसमें एक पोस्ट है। तो आप ऐसा मत सोचिए यहाँ पर एक पोस्ट है, दो पोस्ट है, लेकिन बहरहाल आपको एक पोस्ट चाहिए तो एक पोस्ट अपना निशाना साधिएगा कि मेरे लिए ये ठीक है, बस मुझे इसके लिए काम करना है। इसमें भी आपके पास यानी बीटेक होनी चाहिए और सतारह साल से लेकर बयालीस साल तक के बीच में आपकी उम्र होनी जरूरी है। नंबर तीन की पैंतालीस पोस्टें हैं, ये पोस्ट है लाइब्रेरियन, री एडवर्टाइज इसको किया गया है। यहाँ पर कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसके लिए एज आपकी सत्रह साल से लेकर बयालीस साल तक की होनी चाहिए और ये आपके ग्रेड पे की बात करें तो छत्तीस सौ ग्रेड पे मिलेगा, आपके साढ़े पैंतीस हज़ार रुपये से लेकर सवा लाख रुपए तक की सैलरी होगी। क्लियर। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, लाइब्रेरी साइंस के अंदर होनी चाहिए, दो साल का आपके, आपके पास जूनियर स्तर लाइब्रेरियन का एक्सपीरियंस होना जरूरी है, हिंदी और संस्कृत कोई एक सब्जेक्ट मैट्रिक या इससे हायर क्वाली हायर क्वालिफिकेशन के साथ में कंप्लीट किया होना जरूरी है। एडवर्टाइज नंबर चार के अंदर यानी कैटेगरी नंबर चार में 93 पोस्ट, तिरानवे पोस्ट हैं। इस तिरानवे पोस्ट के अंदर क्या क्या जानकारी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जहां तक बात आती है आपकी उम्र की, तो सत्रह साल से बयालीस साल इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसमें भी आपके पास बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग कंप्लीट होनी चाहिए और इसके अलावा अगर आपने मैकेनिकल या प्रोडक्शन या इंडस्ट्री इंजीनियर अगर आपने ए आई सी टी ई के जरिए अगर आपने कर रखी है तो वो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा टेंथ क्लास के अंदर आपने संस्कृत में हिंदी या कोई इससे अपर क्लास में क्वालिफाई करना जरूरी है। बाकी जो प्रेफरेंस के संबंधित या और एक्सपीरियंस के संबंधित आपको यहाँ पर ऑलरेडी जानकारी दे रखी है और इसका पूरे का लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। आप इजीली तरीके से सभी बातें ध्यान से सुनते चलिएगा वन बाई वन, ताकि आपको समझ में आ जाए। अठतीस पोस्ट हैं गैस, ये हैं आपकी वेल्डर के संबंधित गैस और इलेक्ट्रिक, ध्यान रखिएगा गैस इलेक्ट्रिक वेल्डर हैं। इंस्ट्रक्टर के संबंधित ये आपकी पोस्ट निकाली गई हैं, टोटल अठतीस पोस्ट इसमें दे रखी हैं। आपको बताना चाहूँगा कि इसके संबंधित आपके पास सत्रह साल से बयालीस साल तक की एज होनी चाहिए और नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट एनटीसी National apprenticeship certificate in welding या आपने अगर फैब्रिकेशन के अंदर कर रखा है तो वो विद्वान बंधु फॉर्म यहाँ पर भर सकते हैं। इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा कि टेंथ क्लास इससे अपर में हिंदी और संस्कृत आपके पास पास होनी जरूरी है। एक पोस्ट कैटेगरी नंबर छः के अंदर फीटर इंस्ट्रक्टर के संबंधित निकाली गई हैं। इसमें आपको बताना चाहूँगा कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसमें कुछ बता रखे इन्होंने कि ए आई सी टी ई के जरिए bachelor degree in engineering technology या अगर आपने मैकेनिकल, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल या फैब्रिकेशन इंजीनियरिंग किसके द्वारा ए आई सी टी ई के जरिए अगर आपने कर रखा है तो वो विद्वान बंधु यहाँ पर इजीली फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा डिप्लोमा इंजीनियरिंग या इसके बराबर मैकेनिकल, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल अगर कर रखा है तो वो भी कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर कह रखा है कि state board of technical education of any state government with the two year practical experience आपके पास होना जरूरी है। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस का मतलब ये कि जब आपकी थ्योरी की क्लासेस लगती थी तो प्रैक्टिकल की क्लासेस भी लगी हैं तो उसका एक्सपीरियंस भी आपको होना जरूरी है। क्लियर। इसके अलावा बताना चाहूँगा कि 114 पोस्ट हैं वो आपकी स्किल इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं। इसमें स्किल इंस्ट्रक्टर की जानकारी आपको दे रखी है। सत्रह साल से बयालीस साल तक की एज होनी चाहिए। फुल टाइम आपके पास रेगुलर मोड बैचलर डिग्री होनी चाहिए बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, यानी बीबीए जिसे हम कहते हैं। क्लियर। या आपने एमबीए कर रखा है तो वो विद्वान मित्र यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। एक पोस्ट आपको दे रखी है यहाँ पर इंस्ट्रक्टर प्रैक्टिकल के लिए दे रखी है। इसमें तो आपको ईडब्ल्यूएस में जानकारी दे रखी है। इसकी सत्रह से बयालीस साल तक की एज होनी चाहिए और आपकी हिंदी या संस्कृत किसी एक सब्जेक्ट में मैट्रिकुलेशन या इससे बड़ी क्लास में पास होना जरूरी है। आपके पास नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट होना जरूरी है किसके संबंधित है, और पाँच साल का प्रैक्टिकल टीचिंग एक्सपीरियंस हो अगर आपके पास है तो आप इजिली यहाँ पर अपना फॉर्म भर सकेंगे। मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि कोई भी गलत जानकारी अपने इस फॉर्म में मत दीजिएगा। अगर आप अगर डिजर्व करते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन इसके साथ मैच है तो यहाँ पर फॉर्म भरिएगा, अदरवाइज आप फॉर्म मत भरिएगा। मैं आपको बार बार यही बात कहूँगा। 59 पोस्ट हैं कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं। इसमें आपके लिए क्वालिफिकेशन क्या है वो बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर ए आई सी टी ई जरिए अब bachelor degree in computer science यानी कंप्यूटर इंजीनियरिंग होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इसके बराबर ए आई सी टी ई के जरिए या किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपने ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के जरिए अगर आपने डिग्री कर रखी है और ये रेगुलर मोड की डिग्री है तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा आपने ए लेवल यानी A level certificate from department of electronics and information technology अगर कर रखा है तो भी वो फॉर्म भर सकेंगे। Right. MSc computer, MSc computer application, MSc information technology जिसे हम IT कहते हैं, MSc software, MCA after passing B B BSc और बीसीए फ्रॉम यूनिवर्सिटी कर रखी है तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा 68 पोस्ट हैं कैटेगरी नंबर 10 के अंदर। इसमें आपके मैकेनिकल जो रेफ्रिजरेटर है, एयर कंडीशनर इंस्ट्रक्टर है, उसके लिए पोस्ट निकाली गई हैं। जितनी भी पोस्ट हैं ये स्किल डेवलपमेंट की वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो इसको बड़े पेशेंस के साथ सुनते चलिएगा, मैं आपको हर एक पॉइंट बता रहा हूँ, इसका अंत में सिलेबस भी बताने वाला हूँ।
सत्रह साल से बयालीस साल तक की आपकी एज होनी चाहिए और आपके पास मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, रेफ्रिजरेशन के अंदर एयर कंडीशनर के संबंधित आपके पास एक डिग्री होनी जरूरी है। वो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। या जिसने कर रखी है, बीई कर रखी है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखी है, वो कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कर रखी है, वो फॉर्म भर सकते हैं। और इसके अलावा मैकेनिकल कर रखी है, वो फॉर्म भर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल हो गया, तो बहुत सारी क्वालिफिकेशन आपके बेसिकली वो विद्वान बंधु हैं, वो विद्वान कन्याएँ हैं जिन्होंने कहीं ना कहीं से बीटेक कर रखी है, तो उनके लिए दरवाजे यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से खोले गए हैं। दो सौ चवालीस पोस्ट हैं, ये वर्कशॉप है, कैलकुलेशन और साइंस इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं। इसमें कैटेगरी वाइज अलग अलग से वैकेंसीज दे रखी हैं। इसकी क्वालिफिकेशन क्या है जरा बता देना चाहता हूं कि सेम क्वालिफिकेशन है, इसमें भी कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है। यहाँ पर आपके पास बात आती है कि यहाँ प्रेफरेंस भी आपको दे रखी है, माफ़ करना थोड़ा गला सूख गया था बीच में, तो इसके संबंधित भी बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दे रखी है। दो सौ सत्ताईस पोस्ट हैं, ये इंजीनियरिंग ड्राइविंग के संबंधित हैं, दो सौ सत्ताईस पोस्ट हैं इसमें, क्योंकि बहुत ही कम स्टूडेंट जो ड्राइविंग करते हैं तो इसके लिए बहुत ईजिली यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। नॉलेज हिंदी और संस्कृत का जैसा कि आपको पता है, बार बार बताता हूँ कि टेंथ या इससे अपर क्लास में होना जरूरी है। डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग और इसके बराबर अगर आपने इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल ट्रेड या किसी स्टेट बोर्ड या सेंटर बोर्ड से कर रखा है और दो साल का आपके पास प्रैक्टिकल टीचिंग या कोई एक्सपीरियंस है, तो वो कैंडिडेट इजिली यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। सब में ऑलमोस्ट क्वालिफिकेशन सेम है, कुछ ज़्यादा बार बताने की जरूरत नहीं है। फिफ्टी एट पोस्ट है प्लम्बर इंस्ट्रक्टर के लिए, प्लम्बर, ठीक है। तो इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशन है मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें भी आपके पास बीई यानी बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी या आरटी बताना चाहूँगा कि आर्ची जो आपने, अगर आपने सिंपल सी बात है कि अगर आपने सिविल के अंदर डिग्री कर रखी है या अगर आपने इसके अलावा बताना चाहूँगा कि आर्किटेक्चर अगर आपने कर रखा है तो वो कैंडिडेट इजीली फॉर्म यहाँ पर भर सकते हैं। अब दो पोस्ट हैं, ये दो पोस्ट किसके लिए बताना चाहूँगा कि यहाँ पर मोल्डर के संबंधित है, इंस्ट्रक्टर में दो पोस्ट हैं, इसके लिए भी आपके पास सेम क्वालिफिकेशन होनी जरूरी है, तो वो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर अलग से तीन पोस्ट के बारे में जानकारी दे रखी है, ये तीन पोस्ट किसमें है, ठीक है। आर्किटेक्चर है, आर्किटेक्चरल जो असिस्टेंट इंस्ट्रक्टर उसके संबंधित हैं, सत्रह से बयालीस साल तक की आपकी एज होनी चाहिए और सैलरी बहुत बड़े स्तर की यहाँ पर सैलरी, क्योंकि सातवें पे कमीशन से haryana में सैलरी मिल रही है, ठीक है। पंजाब के स्टूडेंट्स ध्यान दे लीजिए, आपको सिक्स पे कमीशन से सैलरी मिल रही है और बाकी पता नहीं है ठेके पे भी कर सकते हैं कभी भी, ठीक है। हाँ जी, चौदह पोस्ट हैं, ये कारपेंटर इंस्ट्रक्टर के संबंधित निकाली गई हैं, जिसमें आपके लिए सत्रह से बयालीस साल तक की एज होनी चाहिए और आपके पास आर्किटेक्चर सिविल के अंदर कोई डिग्री होनी चाहिए या बीटेक कर रखी है, टेक्नोलॉजी कर रखी है, या इसके बराबर अगर आपने आर्किटेक्चरल सिविल में कुछ कर रखा है तो वो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। सैंतालीस पोस्ट हैं, वो वायरमैन इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं। इसमें भी आपके पास ऑलमोस्ट सेम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इलेक्ट्रिकल में बेसिकली अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है वायरमैन के संबंधित तो वो विद्वान बंधु यहाँ पर बहुत ईजिली फॉर्म अपना भर सकते हैं। आगे देखते हैं 112 पोस्ट किसके लिए स्टोर कीपर के संबंधित है, क्योंकि स्टोर कीपर में एक बहुत बड़े स्तर की वैकेंसीज आती रहती हैं तो इसमें हर कोई कैंडिडेट अवेयर रहता है। फुल टाइम डिग्री होनी चाहिए, ठीक है? और यहाँ पर bachelor degree of business administration, यानी जिसने सिंपल सी बात है कि बीबीए कर रखा है या जिसने बीकॉम कर रखा है या बैचलर डिग्री इन आर्ट कर रखा है, ठीक है, मैथ्स में कर रखा है, इकोनॉमी कर रखा है, मतलब कि आपके पास एनी डिग्री होनी चाहिए, वो विद्वान बंधु यहाँ पर इजीली फॉर्म भर सकता है। पॉइंट नंबर टू के अंदर आपको कहा गया है कि one year experience in the handling engineering store posting, ठीक है, मतलब ये है कि आपने गवर्नमेंट या प्राइवेट स्ट्रक्चर के अंदर कहीं पर भी अगर आपने स्टोर कीपर का कोई धंधा कर रखा है तो उसका आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, तो आपको इस पेपर के बाद में एक्सपीरियंस का बेनिफिट दिया जाएगा। क्लियर। 18 पोस्ट हैं गाइस, ये हैं आपके पास मील के संबंधित हैं, मिल के संबंधित आपको दे रखा है, माफ़ करना मील, ठीक है, तो इसमें मिल के संबंधित आपको पोस्ट दे रखी है, तो ये भी आप देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन अगर आपकी मैच करती है तो इसमें फॉर्म भर सकते हैं। आठ पोस्ट आपकी मैकेनिस्ट इंस्ट्रक्टर के लिए दे रखी हैं, तो इसमें भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। 43 पोस्ट यहाँ पर दे रखी हैं, फिर से मैकेनिकल के लिए दे रखी हैं, तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और इसके संबंधित अगर आपकी क्वालिफिकेशन मैच है तो आप बहुत ईजिली फॉर्म भर सकते हैं। 132 पोस्ट यहाँ पर दे रखी है। ग्रुप इंस्ट्रक्टर की बात है, अप्रेंटिसशिप में सुपरवाइजर और इसमें दे रखा है कि सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट और जूनियर अप्रेंटिसशिप के संबंधित यहाँ पर जानकारी दे रखी है। और जिसकी जानकारी नीचे आपकी एज की बात करूँ तो 17 से 42 साल हो गया। और इसमें कि आपके पास सेम होनी चाहिए, सिविल में डिग्री, मैकेनिकल है, प्रोडक्शन है, आर्किटेक्चर है, कंप्यूटर इलेक्ट्रिकल है, या आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसके अलावा अगर आप ऑटोमोबाइल है तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। 143 पोस्ट इलेक्ट्रीशियन इंस्ट्रक्टर के संबंधित है, तो इलेक्ट्रिक तो इस बेसिकली इसमें इलेक्ट्रीशियन है, तो इलेक्ट्रीशियन के अंदर आपके पास इंजीनियरिंग होनी जरूरी है, तो वो विद्वान बंधु यहाँ पर इजीली फॉर्म भर सकते हैं। 38 पोस्ट ऑफ अप्रेंटिसशिप इंस्ट्रक्टर की हैं, तो यहाँ पर बताना चाहूँगा कि इसमें आपके पास 17 से 42 साल तक एज रखी गई है, और वही आपके पास मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स या प्रोडक्शन, ऑटोमोबाइल के अंदर अगर आपने डिग्री कर रखी है तो विद्वान बंधु फॉर्म भर सकते हैं। 51 पोस्ट की बात करते हैं तो ये टर्नर इंस्ट्रक्टर के संबंधित है, प्रैक्टिकल में पोस्टें निकाली गई हैं, जिसकी जानकारी आपको यहाँ पर दे रखी है। 17 से 42 साल तक की आपकी एज है। नेशनल ट्रेड और सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट की बात है यहाँ पर अगर आपके पास है तो वो कैंडिडेट इजीली फॉर्म अपना भर सकते हैं। 123 पोस्ट हैं, ये वेल्डर के संबंधित है, गैस इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रक्टर के संबंधित पोस्टें हैं, ठीक है ना। तो इसमें बहुत अच्छे स्तर की पोस्टें सारी दे रखी हैं और सैलरी बहुत अच्छे स्तर की हैं। ऑलमोस्ट ये ऑफिसर ग्रेड की वैकेंसीज मैं कह सकता हूं, ताकि आपको अच्छे से फॉर्म भरने की जानकारी भी मिल रही है। छः पोस्ट हैं, ये आर्किटेक्चरल असिस्टेंट के संबंधित हैं, इसके लिए भी आपकी 17 से 42 साल तक की एज होनी चाहिए। अगर आपने National trade certificate, national apprenticeship certificate in architectural के अंदर कर रखा है तो वो विद्वान मित्र यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। 44 पोस्ट है ये यहाँ पर आपको मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक के बारे में दे रखा है, इंस्ट्रक्टर की थ्योरी के बारे में जानकारी दे रखी है। तो इसमें भी आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, bachelor of engineering in electronics या आपके ना इलेक्ट्रिकल के अंदर, माफ़ करना, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन के अंदर अगर आपने कर रखी है तो वो विद्वान मित्र यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। 89 पोस्ट की बात करें तो फीटर इंस्ट्रक्टर प्रैक्टिकल के लिए है, तो इसमें भी आप इसका काम करिएगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट के जरिए आपको ऐसा पता लग जाएगा कि आपकी क्वालिफिकेशन इसके साथ मैच है या नहीं है। इसके अलावा 31 पोस्ट हैं, ये कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट के लिए है। तो इसमें आपके पास यानी या तो कंप्यूटर के अंदर इंजीनियरिंग होनी चाहिए या आपके पास IT होनी चाहिए या टेक्नोलॉजी का नॉलेज होना जरूरी है, तो वो विद्वान मित्र यहाँ पर बहुत ईजिली फॉर्म भर सकते हैं। क्लियर। टेंथ क्लास में आपके पास हिंदी या संस्कृत की होनी जरूरी है। दो पोस्ट हैं, ये आपके पास दे रखी है, प्लास्टिक प्रोसेसिंग ऑपरेटर इंस्ट्रक्टर के लिए पोस्टें दे रखी हैं और इसके अलावा सैंतीस पोस्ट हैं मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्टर की दे रखी हैं। इसके अलावा बताना चाहूँगा कि ये सभी पोस्ट आई थिंक ऑलमोस्ट हो चुकी है। कैटेगरी 33 के अंदर एक पोस्ट दे रखी है, ये पब्लिशर ऑपरेटर इंस्ट्रक्टर की पोस्ट दे रखी है। इसके अलावा छः पोस्टें प्लास्टिक प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्टर के बारे में दे रखी हैं और इसके अलावा भी हम चेक कर लेते हैं 108 पोस्टें इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रीशियन इंस्ट्रक्टर प्रैक्टिकल के संबंधित दे रखी हैं और इसमें भी आपके पास क्वालिफिकेशन सेम होनी जरूरी है। 25 पोस्ट हैं, ये ट्रैक्टर मैकेनिकल इंस्ट्रक्टर के संबंधित दे रखी हैं, सरकारी डिपार्टमेंट की पोस्ट हैं, किसी प्रकार के कोई ठेका ठोका नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तीन पोस्ट हैं, ये क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर के बारे में दे रखी हैं और इसके लिए आपके पास फुल टाइम रेगुलर यानी बैचलर ऑफ डिग्री होनी चाहिए। किसमें होनी चाहिए, आपके पास ड्रेस डिजाइन के अंदर होनी चाहिए, वो के विद्वान मित्र यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। पांच पोस्ट हैं, ये ट्रैक्टर मैकेनिकल मैकेनिक इंस्ट्रक्टर के संबंधित है, प्रैक्टिकल के तौर पर ये पोस्टें आपसे मांगी गई हैं, जो कैंडिडेट यहाँ डिजर्व करता है फॉर्म भरिएगा। चालीस पोस्ट हैं, ये वायरमैन इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं, बहुत अच्छी तरीके की पोस्टें हैं ये भी, इसमें भी सैलरी सेम है लगभग, इसमें ग्रेड पे बहुत अच्छे लेवल का है, छत्तीस सौ ग्रेड पे आपको दिया जा रहा है और जो भी कैंडिडेट यहाँ डिजर्व करता है फॉर्म भरिएगा। सात पोस्ट हैं मैकेनिक कंप्यूटर हार्डवेयर के संबंधित जानकारी दे रखी सात पोस्टों की और इसके अलावा बारह पोस्ट हैं, ये मैकेनिक कंप्यूटर हार्डवेयर इंस्ट्रक्टर की जानकारी दे रखी है। इसके अलावा जो जानकारी दे रखी है फोर्टी थ्री मैकेनिकल ये रेफ्रिजरेटर के संबंधित एयर कंडीशनर यानी फ्रिज और एसी का जो इंस्ट्रक्टर है उसके संबंधित आपको यहाँ पर फॉर्म भरना है। क्लियर। दो पोस्टें दे रखी हैं यानी कैटेगरी नंबर 43 के अंदर इसके लिए कि डेस्कटॉप पब्लिशर ऑपरेटर थ्योरी के संबंधित आपको यहाँ पर रिक्रूट्स के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। 45 पोस्ट की बात करते हैं, ड्राफ्टमैन सिविल इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं और इसके अलावा बताना चाहूँगा कि यहाँ पर 38 post of the draftsman mechanical instructor के संबंधित हैं। इसके अलावा आगे देख लेते हैं और भी कोई भर्ती की जानकारी है तो 46 में आपको दे रखे 41 post of the craft instructor women के लिए, ध्यान रखिए कि ये पोस्ट ओनली फॉर वीमेन के लिए, कटिंग एंड स्विमिंग के लिए।
ठीक है, कटिंग एंड सेविंग के लिए है। इसके लिए फुल टाइम आपके पास बैचलर ऑफ डिग्री इन किसमें होनी चाहिए, स्पायरल के अंदर होनी चाहिए, ड्रेस डिज़ाइन के अंदर होनी चाहिए, वो फॉर्म यहाँ पर भर सकते हैं। थर्टी ट्वेंटी एट पोस्ट, अट्ठाईस पोस्ट ड्राफ्टमैन मैकेनिकल इंस्ट्रक्टर के लिए है। और इसके अलावा देख लेते हैं तीस पोस्ट हैं, ये क्राफ्ट स्टेनोग्राफी हिंदी इंस्ट्रक्टर के लिए हैं। इसके अलावा और देख लेते हैं आगे क्या है, बारह पोस्ट है, ये क्राफ्ट स्टेनोग्राफी हिंदी इंस्ट्रक्टर के लिए हैं। और इसके लिए तिहत्तर पोस्ट ऑफ मैकेनिस्ट इंस्ट्रक्टर के लिए ये पोस्टें निकाली गई हैं। इसके अलावा और देख लेते हैं आगे, बताना चाहूँगा इकतीस पोस्ट हैं, ये है क्राफ्ट स्टेनोग्राफी इंग्लिश इंस्ट्रक्टर के लिए हैं। और इसमें आगे और RICRUITMENT की जानकारी आपको दे रखी है, कैटेगरी फिफ्टी टू, इक्कीस पोस्ट है, ये क्राफ्ट स्टेनोग्राफी इंग्लिश इंस्ट्रक्टर के अंदर है। और इसके अलावा फिफ्टी थ्री यानी टू पोस्ट है फिफ्टी थ्री कैटेगरी के अंदर, ये मैकेनिस्ट, ठीक है, ग्राइंडर के संबंधित इसकी जानकारी आपको दे रखी है। और छः पोस्ट हैं ये क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर हेल्थ के बारे में दे रखी हैं, ठीक है, और इसमें भी आप फॉर्म भर सकते हैं। आगे कैटेगरी नंबर 55 के अंदर छः पोस्ट है क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर हेल्थ सैनिटरी के संबंधित आपको यहाँ पर रिक्रूट्स के लिए NOTIFICATION की जानकारी दे दी गई है। सात पोस्ट है मैकेनिस्ट, ठीक है, इंस्ट्रक्टर ग्राइंडर के अंदर है और इसमें कि आपको फॉर्म भरने की कोई ज़रूरत है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। तीन पोस्ट हैं, ये लिथो ऑफसेट के संबंधित मांगी गई है, ठीक है, तो ये मशीन माइंडर इंस्ट्रक्टर के लिए है। और इसके अलावा ग्यारह पोस्टें हैं, ये हैं आपकी टूल एंड डाई मेकर के संबंधित हैं। और इसके अलावा बताना चाहूँगा कि तीन पोस्ट हैं, ये आपकी ध्यान रखिएगा कि सीनियर इंस्ट्रक्टर के लिए हॉस्पिटलिटी के संबंधित यहाँ पर पोस्टों की रिक्रूटमेंट्स आउट किया गया है। पांच पोस्ट हैं, ये टूल एंड डाई मेकर के संबंधित हैं, तो ये भी री एडवर्टाइज किया गया है। इससे पहले ये NOTIFICATION जारी था, लेकिन उसको यानी अबॉलिश करके दोबारा से री इसको ओपन किया गया है। चार पोस्ट फूड प्रोडक्शन इंस्ट्रक्टर के संबंधित हैं और सारी की सारी पोस्टें haryana के लिए हैं। एक post computer networking and hardware technician के संबंधित हैं, एक पोस्ट है। इसके लिए बारहवीं आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री में होनी जरूरी है और आपके पास तीन साल का बीटेक का कोई या अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का कोई टेक्निकल एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो वो विद्वान बंधु यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। टेन पोस्ट हैं, ये क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर वीमेन और हेयर और स्किन केयर के संबंधित यहाँ पर जानकारी मांगी गई है। और इसके अलावा पाँच पोस्ट हैं कंप्यूटर ऑपरेटर के संबंधित हैं, तो इसके लिए भी आपके पास प्लस टू ध्यान रखिएगा, ये पोस्ट मेरे को लगता है काफ़ी बच्चे भरने वाले हैं, प्लस टू होनी चाहिए या इसके बराबर आपके पास डिग्री होनी चाहिए। नंबर टू के अंदर डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन या कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर इंजीनियरिंग के अंदर अगर है तो वो फॉर्म भर सकते हैं। पोस्ट अगर आपने post diploma in computer science कर रखा है तो वो भी फॉर्म भर सकते हैं, ओ लेवल कर रखा है तो वो भी फॉर्म भर सकते हैं। इसमें आपका रिटन एग्जाम के जरिए टाइपिंग भी होगी। आगे दो पोस्ट की जानकारी आपको दे दी रखी है कि यहाँ पर जूनियर प्रोग्रामर, ठीक है, तो जूनियर प्रोग्रामर की यहाँ पर जानकारी दी गई। चार पोस्ट हैं क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर वुमन के लिए है, तो ये विमन के लिए फैशन में मांगी गई हैं। अट्ठाईस पोस्ट हैं ये प्लम्बर इंस्ट्रक्टर प्रैक्टिकल के लिए संबंधित हैं, ठीक है, तो ये आगे बस ज़्यादा पोस्टें नहीं हैं, तो ध्यान रखिएगा। सभी छोटी छोटी जितने भी डिपार्टमेंटों से वीकेंड खाली पोस्टें थी सब की सब इन्होंने इकट्ठी करके निकाल दी हैं। उन्नीस पोस्ट हैं ये, ठीक है, तो ये भी आपकी मिल राइट के अंदर पोस्टें निकाली गई हैं, मैकेनिक की निकाली गई हैं, जिसकी जानकारी आपको यहाँ पर दे दी गई है। चवालीस पोस्टें हैं, ये भी मिल के संबंधित आउट की गई हैं।
और इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा दस पोस्ट हैं, ये ग्रुप इंस्ट्रक्टर के लिए हैं, तो यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। इसमें भी फुल टाइम आपके पास कोई भी मोड बैचलर डिग्री होनी चाहिए, किसमें होनी चाहिए, आपके पास ड्रेस डिज़ाइन या गारमेंट के संबंधित अगर आपके पास है तो वो विद्वान कन्याएं फॉर्म भर सकती हैं। दो पोस्ट हैं ग्रुप इंस्ट्रक्टर के लिए हैं और इसके अलावा चार पोस्ट हैं ये लैब अटेंडेंट के लिए हैं। और इसके अलावा बताना चाहूँगा कि अठतीस पोस्ट हैं ये पेंटर जनरल इंस्ट्रक्टर के लिए हैं, पेंटर, ठीक है। तो सत्रह से बयालीस साल तक एज चाहिए और आपके पास bachelor degree of engineering technology या पेंट टेक्नोलॉजी कर रखी है, मास्टर डिग्री इन पेंटिंग कर रखी है, तो वो यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। 56 पोस्ट हैं ये मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए हैं। इसमें आपको बताना चाहूँगा कि क्वालिफिकेशन की बात है तो उसमें भी आपको बता देता हूँ कि अगर आपके पास टेक्नोलॉजी में टेक बीटेक कर रखी है, बीटेक अगर सिंपल कर रखी है या आपने मैकेनिकल के अंदर कर रखी है, ऑटोमोबाइल में कर रखी है, तो वो यहाँ पर ईजिली फॉर्म भर सकते हैं। एक पोस्ट है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए मांगी गई है और इसमें एक पोस्ट है ये मैकेनिक टूल मेंटेनेंस के लिए मांगी गई है, जिसको टूल मेंटेनेंस का एक्सपीरियंस है वो फॉर्म भर सकते हैं। पच्चीस post of mechanic motor vehicle के लिए मांगी गई हैं। और इसके अलावा बता देना चाहता हूं कि तीन पोस्ट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के संबंधित मांगी गई हैं और दो पोस्ट हैं मैकेनिक टूल्स के लिए मांगी गई हैं। तो गाइस ये काफ़ी ज़्यादा बीच में वैकेंसीज थी जिनको मैंने ड्रॉप कर दिया है क्योंकि मेरा मुंह थक गया था बोलते बोलते। तो यहाँ पर एज की बात है तो ऐसी कैटेगरी को पाँच साल की छूट मिलेगी, बाकी as per the government rule regulation के मुताबिक एज में छूट दे दी जाएगी। फीस की बात है तो जनरल कैटेगरी की बात करते हैं तो आपको मेल या फीमेल है तो एक सौ पचास रुपये पे करना पड़ेगा, फीमेल haryana से पचहत्तर रुपये करना पड़ेगा और कैंडिडेट जो haryana state से मेल हैं एससी में, ठीक है, या B C E W S पैंतीस रुपये, फीमेल को अठारह रुपये पे करना होगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को किसी प्रकार का कोई भी पे यहाँ पर नहीं करना है। और जिसमें कि कैटेगरी नंबर 72 है जो आप पोस्ट देख सकते हैं उसके लिए सौ पचास और पच्चीस तेरह रुपये की फ़ीस यहाँ पर दी गई है, ठीक है। इसके अलावा देख सकते हैं आप यहाँ की ओल्ड कैटेगरी नंबर था उनका चेंज कर दिया गया, 2018 के अंदर न्यू कैटेगरी कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं ऐसा नहीं कि haryana के अंदर अभी निकालेंगे, इससे पहले जितनी भी तरीके की पोस्टें थी सबको अबॉलिश करके अब नए तरीके से पोस्टें निकाली जा रही हैं, क्योंकि आपको पता है कि आगे इलेक्शंस का टाइम है, तो इलेक्शन के टाइम के पहले सरकार अपने यानी तर्क से पत्ते हमेशा निकालती है, तो वही सारी प्रक्रिया यहाँ पर हो रही है। लेकिन बहरहाल नौकरी मिलना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपका जो सिलेक्शन होगा रिटन पेपर के जरिए होगा, सौ नंबर का पेपर होगा जिसमें दस नंबर का आपके पास आपको पता है, ठीक है, इकोनॉमिक और क्राइटेरिया एंड एक्सपीरियंस के नंबर मिलेंगे। नब्बे नंबर का पेपर होगा, नब्बे में से पचहत्तर नंबर का आपका सिलेबस सेम रहने वाला है, चाहे आप पुलिस का पेपर दें, चाहे आप ग्राम सेवक का पेपर दें, चाहे आप क्लर्क का पेपर दें, चाहे आप लोग बताना चाहूँगा कि इलेक्ट्रिशियन डिपार्टमेंट का पेपर दीजिए, चाहे कोई भी पेपर अगर आप देंगे, पटवारी, कैनल पटवारी, लैंड पटवारी, जो भी आप पेपर देंगे तो सबका सिलेबस ऑलमोस्ट सेम रहने वाला है। तो गाइस इसके लिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सारी जानकारी मैंने आपको बता दी। एग्जाम की जहां तक बात आती है तो एग्जाम गाइस यहां पर सितंबर से अक्टूबर के बीच में आपका एग्जाम कंडक्ट किया जा सकता है। पेपर आपका ऑफलाइन या ऑनलाइन होगा, इसकी जानकारी आपको वेबसाइट के जरिए दे दी जाएगी।
फॉर्म भरते वक्त आपको ध्यान रखना होगा कि अपने लेटेस्ट फोटो के नीचे अपना नेम और डेट, आपकी डेट होनी चाहिए। और इसके अलावा आपको यानी डिक्लेरेशन फॉर्म डाउनलोड करके उसके ऊपर साइन करके उसको टाइम यानी प्रॉपर मेजरमेंट के मुताबिक यानी डायमेंशंस आपको उसके अकॉर्डिंग अपना फॉर्म भरिएगा। फॉर्म भरने के बाद में अपनी पेमेंट करिएगा। पेमेंट करने के बाद में अपना प्रिंट आउट संभाल के अपने पास रखिएगा। ये जानकारी अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। मैं आप तक नेक्स्ट जानकारी लेके आऊँगा, तब तक ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.